हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस वीडियो में। मैं हूं संदीप यादव, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel high tech nurse. दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं CHO के मॉडल मॉडल टेस्ट के क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो ये आपके लिए चाहे कहीं का भी CHO, चाहे पंजाब, एमपी, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कहीं का भी CHO, सभी के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। साथ में ये एम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि एम्स में भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बहुत ही ईजी ईजी क्वेश्चन है, आप इनको सोल्व करने की कोशिश करना वीडियो को पॉज कर करके। तो इनका रेशनल अगर चाहिए तो आप हमें कमेंट में बुक बता दीजिए, ताकि नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको रेशनल भी दिया जा सके वीडियो का। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लगे तो आप हमें कमेंट में बताना। तो चलिए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा अपने नर्सिंग के जितने भी फ्रेंड्स हैं सभी के पास। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। फर्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर दिया जा रहा है। इससे पहले भी मैंने और भी वीडियो बनाए हैं, उनके भी आप जाके देख सकते हैं, उनके अंदर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। इम्यूनाइजेशन शेड्यूल का मैंने अलग से वीडियो बना दिया, जो MP CHO के अंदर इसमें से फाइव क्वेश्चन जरूर आएंगे, तो वो भी देख लेना आप। Question number first, the lobe of the brain that contains the primary sensory cortex which analyse sensory information. तो ब्रेन का वह कौन सा कॉर्टेक्स होता है जहाँ पे सेंसरी एनालाइज सेंसेशन को एनालाइज किया जाता है, सेंसरी इंफॉर्मेशन को। Option A frontal lobe, option B parietal lobe, option C temporal lobe, option D occipital lobe और option E none of the above. आपको यहाँ पे हर क्वेश्चन का फाइव ऑप्शन मिलेगा, तो आपको पाँच में से देखना होगा। एक्स्ट्रा आपके लिए मिल रहा है यहाँ पे। तो बताइए इसके अंदर क्या आंसर होगा। इसके अंदर राइट आंसर होगा option B parietal lobe. Next question, question number two, in which of the following condition ear irrigation is contraindicated. कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर ईयर इरिगेशन कॉन्ट्राइंडिकेट होता है? Option A pain in ear, option B loss of hearing, option C otitis media या otitis externa, option D perforated tympanic membrane and none of the above. तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option D, perforated tympanic membrane की वजह से अगर इरिगेशन करते हैं तो उसका जो भी इरिगेशन मटेरियल होता है वो एक्सटर्नल ईयर से इंटरनल ईयर के अंदर जाने के चांस होते हैं, जिससे इन्फेक्शन का चांस ज़्यादा बढ़ जाएगा। Next question, Question number third, question number third यहाँ पे है the most common visual problem in India. India के अंदर मोस्ट कॉमन विजुअल प्रॉब्लम किसकी वजह से देखने को मिलती है? Option A cataract, option B refractive error, option C nutritional deficiency, option D ear inj-, eye injury and option E none of the above. तो ये ऑप्शन आपको चार दिए जा रहे हैं, अगर आपको इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं लगे तो आप नन ऑफ the above पे भी आंसर रख सकते हैं, ये ऑप्शन आपके लिए होगा ऐसे। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा इंडिया के अंदर मोस्ट कॉमन होता है कैटरेक्ट, लेकिन यहाँ पे रिफ्रैक्टिव एरर दिया गया है तो फर्स्ट प्रायोरिटी रिफ्रैक्टिव एरर को ही दी जाएगी। वैसे इंडिया के अंदर अडल्ट्स की बात करें तो अडल्ट्स के अंदर होता है कैटरेक्ट और बच्चों के अंदर होता है विटामिन ए की डेफिशिएंसी की वजह से ब्लाइंडनेस। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको याद रखने। Next question, question number four, which of the following transference to inability to carry out learned movement on command in the absence of weakness और paralysis? Option A akinesia, option B athetosis, option C apraxia and option D agnosis. तो इसका राइट आंसर होगा option C apraxia. Next question, question number five, blood flow through the coronary arteries primarily occurs during. तो जो कोरोनरी आर्टरी में ब्लड होता है वो पहली बार कब आता है? इंस्पिरेशन के दौरान, एक्सपायरेशन के दौरान, सिस्टोल के दौरान, डायस्टोल के दौरान। तो जो कोरोनरी आर्टरी के अंदर ब्लड आता है वो पहले, सबसे पहले आता है डायस्टोल के दौरान। तो option D is right answer. आप लोगों के दिमाग में, बहुत से लोगों के दिमाग में सिस्टोल चल रहा होगा, लेकिन सिस्टोल के टाइम पे कोरोनरी नहीं, अ-, अरोटा के अंदर ब्लड आता है। लेकिन यहाँ पे कोरोनरी आर्टरी की बात की जाए तो कोरोनरी आर्टरी के अंदर डायलेशन के टाइम या डायस्टोल के टाइम आता है। Option D is right answer. Next question, a patient with heart failure is being treated with digoxin. एक हार्ट फेलियर का पेशेंट है जिसको डिजॉक्सिन दिया जा रहा है। During, during digoxin therapy which of the following condition could predispose the patient to digitalis toxicity. Digitalis digoxin को ही बोला जाता है, तो इसकी टॉक्सिसिटी के लिए कौन सा पैरामीटर देखा जाता है? Option A pneumonia, option B hyperkalaemia, option C hypothyroidism and option D hypocalcaemia. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हाइपोथायरॉयडिज्म देखने को मिलेगा डिजॉक्सिन टॉक्सिसिटी के अंदर। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है डिजॉक्सिन का, तो ये आपको ध्यान में रखना है। Next question, question number seven, A patient has undergone bronchoscopy for collection of tissue specimen. एक पेशेंट है जिसको ब्रोंकियोस्कोपी किया जा रहा है, किसके लिए? टिश्यू स्पेसिमेन के लिए। After the procedure which of the following the nurse should observe in order to detect possible complication. तो ब्रोंकियोस्कोपी के बाद जो टिश्यू स्पेसिमेन लिया जा रहा है उसके बाद अगर नर्स चेक कर रही है कि उसको ऑब्जर्व कर रही है पॉसिबल कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकता है, तो option A difficulty in breathing, option B hoarseness of voice, option C difficulty in swallowing, option D blood tinged sputum. तो इसका राइट आंसर होगा option A difficulty in breathing हो सकती है, क्योंकि अगर वहाँ पे ब्रोंकियोस्कोपी के पास में अगर फेरेंजियल नर्व आती है जो डायफ्राम को इनर्वेट होती है, अगर उसके ऊपर अगर कंप्रेस हो जाता है या फिर उसको डैमेज कर देती है तो डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग हो सकता है। Next question, question number eight, the nurse prepares to perform postural drainage for patient with COPD to determine the best postural drainage position the nurse should perform. Postural drainage के लिए बेस्ट पोजीशन क्या होगी परफॉर्म करने के लिए सीओपीडी के पेशेंट के अंदर? तो option A palpation, option B auscultation, option C ABG analysis and option D x-ray. तो पोस्चुरल ड्रेनेज के लिए जो ट्यूब इंसर्ट की जाती है उसकी बेस्ट पोजीशन को चेक करने के लिए यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑस्कल्टेशन किया जाता है उसका ट्यूब का इंसर्शन के बाद। और जो चेस्ट एक्सरे होता है वो होता है ईटी ट्यूब का कंफर्मेटिव टेस्ट, ये भी आपको ध्यान में रखना है। Next question, question number nine, which of the following methods of administration is the desired choice for interstitial intestinal feeding. Intestinal feeding के लिए एडमिनिस्ट्रेशन का बेस्ट मेथड कौन सा होता है? Option A bolus, option B intermittent, option C continuous and option D any of the above. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, कंटिन्यूअस दिया जाता है इंटेस्टाइनल फीडिंग के अंदर। Next question, question number ten, the most common cause of urinary retention in women. Women के अंदर मोस्ट कॉमन यूरिनरी रिटेंशन का कारण क्या होता है? Option A urethral stricture, option B spinal cord injury, option C cystol cystocele, option D detrusor failure. Detrusor होता है इंटरनल स्पिंक्टर बोलते हैं डेट्रूसर को, जो यूरिथ्रा के अंदर होता है internal sphincter, detrusor failure. Option D is right answer होगा इसके अंदर। डेट्रूसर के फेलियर होने की वजह से यूरिनरी रिटेंशन के ज़्यादा चांस होते हैं फीमेल्स के अंदर, वुमेन्स के अंदर।
Next question, question number 11, the most common type of goitre is. Goitre एक डिजीज होती है जो आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से होती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और अगर आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से गोइटर डिजीज होती है तो आपको हाइपोथायरॉयडिज्म देखने को मिलेगा। तो इसका मोस्ट कॉमन कॉज क्या, मोस्ट कॉमन टाइप क्या होता है? ऑप्शन ए एंडेमिक और simple, option B sporadic, option C nodular and option D toxic. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ए एंडेमिक और simple goitre. Next question, question number 12, which of the following type of insulin is the treatment of choice in diabetic ketoacidosis? तो डायबिटिक कीटोएसिडोसिस के अंदर ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस के लिए कौन से टाइप का इंसुलिन यूज किया जाता है? Option A regular insulin, option B NPH insulin, option C alternate insulin, ultralente insulin, option D NPH या फिर रेगुलर सेवेंटी बाई थर्टी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा रेगुलर इंसुलिन डायबिटिक कीटोएसिडोसिस के अंदर देते हैं क्योंकि ये लॉन्ग टाइम के लिए यूज आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे question number 13, perineal pain is the absence of an infection process is suggestive of. Option A bladder calculi, option B internal haemorrhoids, option C prostatitis, option C chronic prostatitis. तो इसका राइट आंसर होगा option D chronic prostatitis. <clears throat> Sorry दोस्तों। Next question, question number 14, which of the following blood components is deficient in anaemia? Anaemia के अंदर कौन से ब्लड कंपोनेंट्स की डेफिशिएंसी होती है? Option A erythrocytes, erythrocytes, option B haemoglobin, option C haematocrits, option D all of the above. तो एनीमिया के अंदर सभी कंपोनेंट्स होते हैं ब्लड कंपोनेंट्स जिनकी कमी हो जाती है। Next question, question number 15, which of the following risk factor is associated with cervical cancer? Cervical cancer से कौन सा रिस्क फैक्टर एसोसिएटेड है इनमें, यानी कि इन कौन से रिस्क फैक्टर की वजह से सर्वाइकल कैंसर होने के ज़्यादा चांस होते हैं? Option A increased age, option B obesity, option C early sexual activity and option D family history of cervical cancer. तो इसका राइट आंसर होगा option C early sexual activity की वजह से सर्वाइकल कैंसर होने के ज़्यादा चांस होते हैं, क्योंकि अर्ली सेक्सुअल एक्टिविटी होने की वजह से वहाँ पे सिक्रेशंस बढ़ जाते हैं, इसकी वजह से वहाँ पे ओवर ग्रोथ हो जाती है सेल्स की, तो वहाँ पे सर्वाइकल कैंसर के चांस ज़्यादा होते हैं। और इंडिया के अंदर मोस्ट कॉमन कैंसर भी सर्वाइकल कैंसर देखने को मिलता है। दोनों क्वेश्चन आप ध्यान में रख सकते हैं।
Next 16 question, malignant tumour that arise in the bone marrow is a. जो बोन मैरो के अंदर मैलिग्नेंट, मैलिग्नेंट ट्यूमर होता है वो कहाँ से अराइज होता है? तो वो होता है option A multiple myeloma, option B lymphosarcoma, option C basal cell carcinoma and option D haemangiosarcoma. तो इसका राइट आंसर होगा option A multiple myeloma. Next question, question number 17, which of the following type of anaemia is caused by the failure to absorb vitamin B twelve? Vitamin B twelve के एब्जॉर्प्शन के में कमी होने की वजह से कौन सा कैंसर या कौन सा एनीमिया, सॉरी कैंसर नहीं है दोस्तों, एनीमिया देखने को मिलता है। विटामिन बी ट्वेल्व का केमिकल नाम होता है साइनोकोबालामिन, और साइनोकोबालामिन का मतलब होता है विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी यानी कि कोबाल्ट की डेफिशिएंसी की वजह से होता है। Option A sickle cell anaemia, option B microcytic hypochromic anaemia, option C normocytic normochromic anaemia and option D macrocytic normochromic anaemia. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंडरलाइन कर लीजिए, मिलियन डॉलर क्वेश्चन है ये, ये आपको ध्यान में रखना है। आपने अभी तक सुना होगा परनीसियस एनीमिया होता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, लेकिन आज को इम्पोर्टेंट बात आपको बताने जा रहा हूँ, यह है विटामिन डी की कमी से होता है, मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक एनीमिया होता है। ये बात आपको किसी को शायद पता हो तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, लिख लेना ये बात, ये क्वेश्चन बहुत बार पहुंचा जाता है। Microcytic normochromic, option D is right answer. Next question, question number 18, which of the following bone cells is the basic bone forming cell? कौन सी bone basic bone forming cells होती हैं? Option A osteons, option B osteoblast, option C osteocyst, option D osteoclast. तो जो बोन के अंदर जो bone basic bone cells forming होती हैं, जो सेल्स का निर्माण करती हैं आरबीसी डब्ल्यूबीसी का, वो होती हैं osteo osteoblast. Option B is right answer. Next question, question number 19, the eccrine, ये एंडोक्राइन हो सकता है दोस्तों, नहीं सॉरी दोस्तों एक्रीन ही होता है। एक्रीन ग्लैंड सीक्रेट, तो जो एक्रीन ग्लैंड होती है वो क्या सीक्रेट करती है? मेलेनिन, सीबम, स्वेट और हार्मोन्स। तो जो एक्रीन ग्लैंड होती है वो स्वेट का सीक्रेशन करती है, स्वेट ग्लैंड भी बोलते हैं इसको। स्वेट ग्लैंड का दूसरा नाम also known as eccrine gland. तो option C is right answer.
Next question, question number 20, which of the following agents should be used to clean a pressure ulcer? Pressure ulcer का मतलब होता है बेड सोर, तो इसको क्लीन करने के लिए किस एजेंट का यूज किया जाता है? Soap and water, option B normal saline, option C hydrogen peroxide, option D povidone and iodine, और option E none of the above. तो इसका राइट आंसर होगा option B normal saline. Pressure sore को हमेशा के हमेशा बेड सोर, प्रेशर सोर या प्रेशर अल्सर को हमेशा नॉर्मल सलाइन से ही क्लीन करते हैं, यही एजेंट यूज करते हैं, इसके अलावा कोई एजेंट यूज नहीं करते, क्योंकि प्रेशर सोर को ज़्यादा से ज़्यादा ड्राई रखना होता है ताकि वो जल्दी से हील हो सके और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बहुत जल्दी वुंड हील हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 21, World Health Day is celebrated on. दोस्तों ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में रिपीट होता रहता है कि वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है। तो ये W H O day, World Health Day, ये दूसरे नाम से भी पूछने को मिलता है। नेशनल हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो तीनों क्वेश्चन एक ही बात होती है। इसका राइट आंसर होता है सेवन्थ अप्रैल। तो इसका राइट आंसर आपको मिल जाएगा option C, seventh April, seven April, सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे सेलिब्रेट किया जाता है। Next question, question number 22, breast feeding week is celebrated on. Breast feeding celebrate week celebrate कब किया जाता है? तो जो ब्रेस्ट फीडिंग वीक होता है वो सेलिब्रेट किया जाता है option A first week of March, option B first week of July, option C first week of August and option D first December. तो इसका राइट आंसर है option C first week of August. Next question, question number 23, most universal accepted indicator of health status of whole population and their socio-economic conditions among the following is. तो most common universal acceptable indicator क्या होता है हेल्थ का? MMR maternal mortality rate, option B IMR infant mortality rate, option C life expectancy and option D disease notification rate. तो इसका most common universal accepted indicator होता है वो होता है आईएमआर। वैसे तो हेल्थ इंडिकेटर के अंदर एमएमआर और आईएमआर दोनों को ही काउंट किया जाता है, लेकिन अगर ऑप्शन में सिंगल बेस्ट आंसर पूछे तो आईएमआर होगा infant mortality rate. Next question, question number 24, Pap smear test for detection of carcinoma of cervix is which level of prevention. जो पैप स्मीयर टेस्ट किया जाता है कार्सिनोमा ऑफ सर्विक्स का, वो कौन से लेवल ऑफ प्रिवेंशन के अंदर में आता है? तो दोस्तों मैं इससे पहले आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जो प्रीमोडियल होता है इसके अंदर लेवल ऑफ प्रिवेंशन के अंदर सिर्फ और सिर्फ हेल्थ एजुकेशन दी जाती है, और कुछ नहीं किया जाता। इसके अंदर सिर्फ प्रीमोडियल के अंदर सिर्फ हेल्थ एजुकेशन देने को मिलती है, इसके अंदर रिस्क फैक्टर मौजूद नहीं होता, रिस्क फैक्टर एब्सेंट मिलेगा आपको। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। जब भी कोई भी क्वेश्चन पूछे जिसके अंदर रिस्क, रिस्क फैक्टर एब्सेंट हो तो वो प्राइमरी के नहीं प्रीमोडियल के अंदर काउंट होगा। और नेक्स्ट अगर सेकंड में बात करें प्राइमरी के अंदर, तो प्राइमरी के अंदर डिजीज होने के लिए रिस्क फैक्टर प्रेजेंट होगा। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगर रिस्क फैक्टर प्रेजेंट है लेकिन उसको ट्रीट किया जा सकता है, जैसे इम्यूनाइजेशन को प्राइमरी के अंदर रखा जाता है, इम्यूनाइजेशन, वैक्सीनेशन, न्यूट्रिशन को भी प्राइमरी के अंदर ही काउंट करते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। प्राइमरी के अंदर रिस्क फैक्टर मौजूद होता है लेकिन उससे कोई डिजीज़ फैलती नहीं, लेकिन रिस्क फैक्टर होने की वजह से कभी भी डिजीज़ फैल सकती है। तो वो सभी डिजीज़ जिनके अंदर रिस्क फैक्टर मौजूद होते हैं लेकिन अभी डिजीज़ कोज नहीं हुआ है, उन सबको प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर रखा जाता है। सेकंड बात करें सेकेंडरी प्रिवेंशन की, तो सेकेंडरी प्रिवेंशन के अंदर सभी वो टेस्ट, स्क्रीनिंग टेस्ट जो डिटेक्ट किए जाते हैं या फिर ट्रीटमेंट, लैब टेस्ट, सर्जरीज, जो जितनी भी डिजीज़ हैं जिनकी वजह से पैथोजन या पैथोजेनेसिटी कोज हो चुकी है, डिजीज कोज हो चुकी है, वो सब के सब सेकेंडरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन के अंदर आते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट बात करते हैं इसके अंदर टर्सरी प्रिवेंशन के अंदर। टर्सरी का नाता है सिर्फ और सिर्फ रिहेबिलिटेशन देखने को मिलता है इसके अंदर, इस प्रिवेंशन के अंदर रिहेबिलिटेशन काउंट होगा। तो रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है उसको लेवल ऑफ प्रिवेंशन के अंदर रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है उसकी हेल्थ ऑफ क्वालिटी को इंक्रीज करना, हेल्थ ऑफ क्वालिटी को इंक्रीज करना होता है। जैसे कोई पोलियो का पेशेंट अगर उसको ट्रीट कर दिया है तो उसको साइकोथेरेपी दी जाती है और प्रोस्थेटिक लेग्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं उसको, ताकि उसके पैलिएटिव केयर दी जा सके। जैसे किसी लंग्स के पेशेंट, लंग कैंसर के पेशेंट को ट्रीट करना हो तो लंग कैंसर के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए उसको पैलिएटिव थेरेपी दी जाती है। पैलिएटिव थेरेपी के अंदर उसके लेवल ऑफ क्वालिटी को बढ़ाया जाता है हेल्थ की, लेकिन उसको पता होता है कि उसको ट्रीट नहीं कर सकते, लेकिन उसको अच्छी ज़िंदगी दे सकते हैं उस समय के लिए जब तक वो जीवित है। तो इसके अंदर आप इस क्वेश्चन के हिसाब से देखें तो carcinoma of cervix level of which prevention, अगर इसके अंदर टेस्ट होगा लेवल ऑफ प्रिवेंशन का, तो मैंने बताया था कि ये सभी आएंगे एक स्क्रीनिंग टेस्ट सेकेंडरी के अंदर पे, तो इसका राइट आंसर भी option C secondary level of prevention होगा। Next question, vitamin A prophylaxis to a child is, एक चाइल्ड को विटामिन ए प्रोफाइलैक्सिस के रूप में क्यों देते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा option A health promotion, option B specific protection, option C primordial prevention, option D secondary prevention.
तो अभी दोस्तों मैंने आपको बताया था कि वैक्सीनेशन जो किया जाता है वो तो प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर आता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। तो जो स्पेसिफिक प्रोटेक्शन होता है उसके लिए ये विटामिन ए प्रोफाइलैक्सिस के रूप में दिया जाता है। विटामिन ए प्रोफाइलैक्सिस के रूप में जो इसकी फर्स्ट डोज दी जाती है वो मीजल्स के साथ नाइन मंथ पे दी जाती है और दो लाख इंटरनेशनल यूनिट इसकी फर्स्ट डोज होती है। नहीं, एक लाख इंटरनेशनल, सॉरी दोस्तों, इसकी फर्स्ट डोज होती है वो एक लाख इंटरनेशनल यूनिट होती है और इसकी टोटल डोज दी जाती हैं वो दी जाती हैं नाइन डोज। फर्स्ट डोज इसकी एक लाख यूनिट होती है, फिर इसके बाद जितनी भी बची हुई आठ डोज हैं वो दो दो लाख इंटरनेशनल यूनिट के हिसाब से दी जाती हैं हर छः महीने में। ये नाइन मंथ पे दिया जाता है, इसके छः महीने बाद पंद्रह मंथ, पंद्रह से अट्ठारह मंथ, उसके छः महीने बाद चौबीस मंथ, तीस मंथ, ऐसे करके पाँच साल तक चलती हैं नाइन डोज। और टोटल अमाउंट इनके डोज का होता है नौ दूनी अट्ठारह और आठ दूनी सोलह, सत्रह lakh international unit total vitamin A की दी जाती है पाँच साल के अंदर। ये पूरी बात आपको ध्यान में रखनी है, विटामिन ए से रिलेटेड है। मीजल्स के साथ इसलिए दी जाती है क्योंकि मीजल्स विटामिन ए की डेफिशिएंसी करवा देता है और विटामिन ए डेफिसिट की वजह से बच्चों के अंदर ब्लाइंडनेस कोज होता है। ये थे इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये सारे क्वेश्चन पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँच सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए।